स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं कार्यपत्रिका 20 के बारे में, जो class 7th और 8th दोनों ही कक्षाओं के लिए, और तिथि की आज की 29/7/2021। यहाँ पर आपको अपना नेम, यहाँ अपनी टीचर का नेम लिखना है। और इस worksheet को शुरू करने से पहले हम बता दें कि हम लोग क्या करते हैं, हर वीक एक आपके लिए thanks video लाते हैं जिसमें आपके कमेंट को शो करा जाता है और आप सभी को thanks बोला जाता है आपका नेम लिखा। तो आपको करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और कमेंट में अपना नेम लिखकर जो भी सजेशन आप देना चाहते हो दे सकते हो। तो आइए देखें इसमें क्या दिया गया है। इसमें बोला गया है जल संरक्षण, जो जल संरक्षण होता है इसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं, यानी कि पानी का जो बचाव है वो हमें क्यों करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। तो हमारी पृथ्वी में पीने योग्य पानी सीमित मात्रा में है। कितना है? बहुत ही सीमित मात्रा में पीने योग्य पानी है और हमें पानी को काफ़ी साफ़ रखना चाहिए और जो पानी है उसे काफ़ी साफ़ रखना चाहिए और उसे बर्बाद नहीं करना चाहिए। ठीक है, जब हम किसी चीज़ को बचाने का प्रयास करते हैं तो उसे ही क्या कहा जाता है, उसे ही कहा जाता है संरक्षण। जब हम क्या करते हैं, किसी चीज़ को बचाने का प्रयास करते हैं तो उसे कहा जाता है संरक्षण। और आपको एक बात बता दूं बच्चों को, how much water, ठीक है, does the world have used, ठीक है, दुनिया में कितना पानी है हमारे काम योग्य। ठीक है, तो देखिए 100 दुनिया में बोला गया 70% पानी हमारी पृथ्वी पर है, तो 70% का जो है 97% जो है वो सॉल्टी पानी है और 2% जो है बच्चों वो क्या है, पानी जमा हुआ है, और 1% जो है वो फ्रेश वाटर है या जो पीने योग्य पानी है। इस वजह से हमें क्या है, पानी का कंजर्वेशन करना बहुत ही ज़्यादा क्या है, ज़रूरी है बच्चों। ठीक है, हमें जल का संरक्षण की आवश्यकता क्यों है, तो मैंने अभी आपको बताया कि 1% पानी जो है वो फ्रेश है और जिसे यूज़ कर सकते हैं हम लोग। तो पृथ्वी का 1% से भी कम पानी योग्य है, पीने योग्य है। तो 1% से भी कम पानी क्या है, पीने योग्य है। और शेष या तो खरा है, खारा है, खारा यानी सॉल्टी है, सॉल्ट यानी नमक है, या हिम नदियों में रूप में जमा है, यानी कि ग्लेशियर के रूप में जमा हुआ है, बर्फ़ के रूप में जमा हुआ है। जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है, जैसे जैसे क्या हो रहा है, जनसंख्या बढ़ रही है, वैसे हम इस बात का ध्यान रखना होगा कि पानी का इस्तेमाल, कितना पानी का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, इस बात का हमें ध्यान रखना ज़रूरी है कि हम कितना पानी का इस्तेमाल करते हैं। पानी संरक्षण के उपाय क्या क्या हैं, क्या उपाय हैं पानी संरक्षण के, इसके बारे में बात करते हैं। ब्रश करते समय आपको नल क्या कर देना चाहिए, बंद रख देना चाहिए। बच्चे या बड़े लोग करते क्या हैं, ब्रश कर रहे हैं और नल खुला छोड़ दिया, तो वो नहीं करना चाहिए। बारिश के, वर्षा के पानी को बचाने के लिए हमें क्या है, एक वर्षा जल संचयन करना चाहिए। वर्षा जल संचयन का मतलब है घर में कुछ ऐसा एक ऐसा जो है टेक्निक वर्क कर देना जिससे पानी क्या हो सीधे अंडरग्राउंड जाए, इधर उधर कहीं ना जाए। ठीक है, नहाते समय हम बाल्टी और मग का क्या करना चाहिए, इस्तेमाल करना चाहिए, कभी भी शावर नहीं लेना चाहिए क्योंकि उससे पानी अत्यधिक वेस्ट होता है। प्रयोग में होने प्रयोग ना होने पर बच्चों क्या करें, हमें नल बंद कर देना चाहिए, यानी जब पानी का यूज़ ना हो तो नल बंद रखें। और एक लीकेज जासूस बने, यानी कि आपको क्या करना है, एक डिटेक्टिव बनना है कि सभी नल या पाइप जो हैं जांच करते रहें समय समय पर कि बंद हैं और उनमें से कहीं पानी तो लीक नहीं हो रहा है। अब आइए देखते हैं आगे क्या दिया गया है। इसमें आगे दिया गया है कि स्वयं को जांचें। प्रश्न, अपने घर में होने वाली उन गतिविधियों की सूची बनाएं जिसमें आप इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, जिसमें आप क्या करते हैं, पानी का इस्तेमाल करते हैं, और उन गतिविधियों में होने वाले पानी का अंदाज़ा लगाएं, ठीक है। और आप किसी बड़े की भी सहायता ले सकते हैं इसमें, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे घर में क्या होता है, खाना बनाया जाता है, ठीक है, खाना, ठीक है, पकाने में, ठीक, पकाने में जो पानी का प्रयोग होता है कितना होता है डेली, 20 से 50 लीटर तक पानी इसमें लगता है, ठीक है। इस तरीके से आप सूची बना लीजिएगा। एक तरफ लिखिएगा खाना पकाने में, एक तरफ यहाँ लिखिएगा खाना पकाने में, यहाँ पानी, फिर अगला जो बताएंगे वो नेम यहाँ लिख लीजिएगा और ये पानी उसका यहाँ लिख दीजिएगा, ठीक। इसके बाद जो है, इसके बाद नहाने में बोल सकते हैं कितना हम लोग यूज़ करते हैं नहाने में। तो नहाने में जो बच्चों है, ठीक, नहाने में हम पानी कितना प्रयोग करते हैं, तो नहाने में हमारा जो है एक व्यक्ति पर कम से कम 20 लीटर पानी खर्च होता है। और अगर आपके घर में सदस्य 5 हैं तो उनका कितना हो जाएगा, उनका हो जाएगा 100 लीटर। तो मेरे घर में 5 सदस्य हैं तो मैंने कितना लिखा, 100 लीटर, ठीक है। इसके बाद आप लिख लीजिएगा कपड़े धोने में, ठीक है, क्या लिखेंगे, कपड़े, ठीक, लिखेंगे कपड़े, ठीक है, धोने में, ठीक, इसमें कितना खर्चा होता है, इसमें भी 100 लीटर के आसपास का पानी क्या होता है, खर्चा होता है। इसके बाद पीने में, ठीक है, पीने वाला पानी जो है उसका क्या करेंगे, तो पीने में पानी का कितना यूज़ होता है, तो बच्चों याद रखिएगा। इसके बाद आप लिखेंगे पीने के लिए, तो एक व्यक्ति दिन भर में कम से कम 5 से 6 लीटर पानी पीता है। अगर 5 लीटर भी रखें तो मेरे घर में 5 सदस्य हैं तो हम कितना यूज़ करते हैं, 5 लीटर पानी, ठीक है, तो 25 लीटर पानी हो जाएगा। इस तरीके से आप भी लिखते चलेंगे। और अगला क्या हो जाएगा, अगला बच्चों ध्यान रखिएगा, अगर हम उसकी बात करें अन्य प्रयोग, ठीक, अन्य प्रयोग में अगर हम देखें तो इसमें जो है हमारा कम से कम 100 लीटर पानी डेली का लग जाता है, ठीक है। तो ये आपका प्रश्न number 1 का आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न क्या है, जल संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए एक स्लोगन लिखना है। तो आपको स्लोगन मैं क्या करता हूँ, लिखकर दिखा देता हूँ।
तो बच्चों आप सभी क्या करेंगे, प्रश्न number 2 में क्या लिखेंगे, हम सबका एक ही सपना है, पानी की हर बूंद को बचाना है। ये क्या है, प्रश्न number 2 के उत्तर के रूप में लिख लेंगे, ठीक है। क्या है, हम सबका एक ही सपना है, पानी की हर एक बूंद को बचाना है। तो आइए देखें आगे worksheet में आपका क्या दिया गया है। तो बच्चों आगे worksheet में प्रश्न number 3 क्या है, आप जल संरक्षण के लिए कौन सी अच्छी आदत अपनाएंगे। तो आपको क्या करना है, आप कौन कौन सी अच्छी आदतें अपनाएंगे घर जल संरक्षण के लिए। एक ये लिख लीजिएगा, एक ये, एक ये और एक ये। ये चारों पॉइंट जो हैं लिखने वाले, ठीक, यहाँ से यहाँ तक, इसमें यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। और इसके बाद इस वाले में क्या करेंगे आप, यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक जो है ये चारों पॉइंट क्या कर लेंगे आप यहाँ पर प्रश्न number 3 के उत्तर के रूप में लिख लेंगे, ठीक है। आपकी worksheet क्या होती है बच्चों, आपकी worksheet होती है यहीं पर समाप्त। वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताएं, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद बच्चों।